बीजेपी के एक विधायक को जेल भेज दिया गया है। बीजेपी के विधायक पर आरोप है कि रेप का गंभीर आरोप है, संगीन आरोप है। नरेंद्र मोदी के खिलाफ संजय जोशी को ला सकती है बीजेपी, आरएसएस बीजेपी में, ये भी बड़ी खबर है। एक दलित छात्र सत्रह हजार रुपये न होने के लिए आईआईटी में दाखिला नहीं करवा पाया। वो तमाम बड़ी खबरें जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है, इसलिए मैं कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak। क्या नरेंद्र मोदी और अमित शाह से आरएसएस खफा है? क्या ब्राह्मणों का दबदबा वाला संगठन आरएसएस अब एक वैश्य समाज के अमित शाह और ओबीसी नरेंद्र मोदी से खार खा रहा है? और क्या दिलीप मंडल की एंट्री से आरएसएस इतना नाराज है कि नरेंद्र मोदी को ही साइड करने पर लगा है? सोचिए, अरविंद केजरीवाल ने कहा कि बीजेपी के दो नेताओं को जेल भेजिए, पार्टी टूट जाएगी। क्या नरेंद्र मोदी अमित शाह पार्टी तोड़ देंगे? ये भी बड़ा सवाल है। केपी मलिक ने ट्वीट किया है कि संघ और बीजेपी आमने सामने है, संघ और मोदी आमने सामने है, संजय जोशी को लाया जा रहा है। सोचिए, तस्वीरें सब कुछ बताती है। बलिया रेलवे स्टेशन के विकास की पोल खुल गई, आनन फानन में इसे कपड़े से ढकवाया गया। स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं। महाकाल मंदिर में गिरी दीवार, दो श्रद्धालुओं की मौत, रेस्क्यू जारी है। और 27 दिसंबर आज ही के दिन बाबा साहब ने हिंदू कोड बिल और ओबीसी आरक्षण को लेकर इस्तीफा दिया था। एक एससी समाज का पुलिस कांस्टेबल था, चार साल पहले हिमाचल में उनको बर्खास्त कर दिया गया था। लंबी लड़ाई लड़ी और उन्होंने अब, अब जाकर झूठे आरोप थे उन पर। इसके बाद चार साल बाद डीजीपी संजय कुंडू, आईपीएस हिमांशु मिश्रा सहित दस अधिकारियों पर एससी एसटी एक्ट में कार्रवाई हुई है। यह है संविधान की ताकत और इन जातिवादी मनुवादी अधिकारियां हर जगह बैठे हैं। चीन की एक तस्वीर शेयर कर रहे हैं लोग, हम तस्वीर नहीं बताए, लोग लिख रहे हैं वहाँ आरक्षण नहीं है, उनको लोग जवाब दे रहे हैं, करारा जवाब दे रहे हैं। मीना कोटवाल ने लिखा ये चीन का रेलवे स्टेशन है, चीन में जातिवाद नहीं है, छुआछूत की बीमारी, मनुवाद नहीं है, मूछ रखने, पानी और खाना टच कर देने पर से जान नहीं ली जाती। इतना ही नहीं, धार्मिक स्थल पर किसी एक जाति का कब्जा नहीं है। दुर्गेश पांडे ने लिखा था चीन में आरक्षण नहीं है, लोग करारा जवाब दे रहे हैं। और कानपुर में एक बांग्लादेशी समर्थक, क्रिकेट समर्थक के साथ मारपीट हुई है, शर्मनाक है, तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। सोचिए, ये तमाम खबरें सोशल मीडिया पर है और छोटी सी घटना है, देख लो एक बार। देश में स्वास्थ्य विभाग की हालत खराब है। और ये स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ आपको, ये राजस्थान के उप मुख्यमंत्री प्रेमचंद बैरवा के बेटे हैं।
इनके गाड़ी चलाने पर मनुवादियों के पेट में दर्द हो रहा है कि दलित का बेटा कैसे गाड़ी चढ़ सकता है। और एक बच्ची उत्तर प्रदेश के फतेह फतेहपुर की हम तस्वीर नहीं दिखा सकते हैं, बारहवीं की छात्रा ने मंजिल तीन मंजिला से वो कूद गई क्योंकि उसके साथ रोज़ छेड़छाड़ होता था। तो ये सबसे ज़्यादा बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और बलात्कारियों के आरोप में बलात् बीजेपी विधायक मुनि रत्ना पर लगे रेप के आरोप, पीड़ित महिला बोली विधानसभा के अंदर किया दुष्कर्म, और उनको जेल में डाल दिया गया। फिलहाल वो जेल चले गए हैं, जो सोशल मीडिया पर वायरल है। एक और खबर है जो बहुत दुखद है, ये खबर अल्लूरी डिस्ट्रिक्ट का है, दक्षिण भारत का, जहां एक परिवार जान खतरे में डालकर, एक महिला है, एक मासूम बच्चा है, हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। और मेक इन इंडिया का जो लोगो बना है वो भी अमेरिका में बना था। सोचिए, मेक इन इंडिया का लोगो अमेरिका में बना था, ये भी खबर वायरल है। और ये शख्स जो है ये हिमांशु मिश्रा है। ये शख्स कह रहा था कि हम छियानवे लाख रुपए कर्जा में लिए, आईआईटी में हम हमारा दाखिला होना था, ये सब झूठ है। और ये शख्स बिहार का भी नहीं है, कानपुर का है, और लोगों से पैसा ठगने के लिए शख्स ऐसे करता है। सच्चाई ये है कि एक मुजफ्फरनगर का दलित छात्र अतुल सत्रह हज़ार रुपये के लिए आईआईटी में दाखिला नहीं ले पाया। अब वो सुप्रीम कोर्ट भी गए हैं कि उनको दाखिला दिया जाए। और उत्तर प्रदेश के हाथरस में अंधविश्वास ने, सोचिए, तमाम वो कर्मकांडी अंधविश्वासी लोग इसके लिए जिम्मेदार है जो टीवी और सोशल मीडिया पर अंधविश्वास फैलाते हैं। एक मासूम बच्चे की जान ले ली गई, बलि जिसको कहते हैं। और पश्चिम बंगाल में खेसारी लाल ने ट्वीट किया, पश्चिम बंगाल में जो बिहारी समाज के छात्रों पर हमला हुआ है, भट्टाचार्य नाम का छात्र है, अब उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। और पप्पू यादव ने कहा है जो लोग खाने पीने की दुकानों पर मालिक का नेम प्लेट लगाना चाहते हैं, फाइव स्टार होटल पर भी लगवाएं। और बंगाल की सिलीगुड़ी में बिहार के इस छात्र को पीटकर देश में दंगा भड़काने की साजिश रचने वाले इस छात्र का नाम है रजत भट्टाचार्य, देखिए इसको। और मध्य प्रदेश में पाँच साल की बच्ची से गैंगरेप है। नवादा के एक नेता पर धर्मशिला देवी हॉस्पिटल में बारह साल की बच्ची को किडनी निकाल जाने लेने की आरोप उनके माँ बाप ने लगाया है। और ये भी बड़ी खबर है, सोचिए। और बीजेपी के नेता जेल में गए हैं, सोशल मीडिया पर वायरल है। तमिलनाडु में आरोप है कि एक सत्तर साल के पुजारी ने, आप पुजारी कौन होगा आपको पता ही है, पुजारी ने एक बच्ची को लालच देकर शोषण किया। बच्ची जो है वो पॉक्सो एक्ट में मासूम बच्ची के साथ ये सब हुआ है। पुजारी फिलहाल जेल में है। और ब्लैक मैजिक वाली खबर, director teacher sacrifice class two boy, कितनी दर्दनाक खबर। और आज बीएसपी सुप्रीमो मायावती की बड़ी रैली हुई जो सोशल मीडिया पर वायरल है। हरियाणा में मामला ट्रायंगुलर है और आरक्षण का लाभ लिया तो अनारक्षित वर्ग में चयन नहीं। यूपीएससी के खिलाफ लगातार तमाम लोग सोशल मीडिया पर सक्रिय हैं और ट्वीट कर रहे हैं। तो अब सोशल मीडिया ने पूरा गेम पलट दिया है और तमाम दलित, पिछड़े, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक समाज के लोग जागरूक हो रहे हैं। और सोचिए, राजीव शुक्ला ने कहा कि हिमाचल में जो नाम लिखना है दुकान पर छोटे छोटे रेहड़ी पटरी वालों को, वो बड़ा सही है, तो यूपी में कैसे गलत था? मैं फिर कह रहा हूँ, कांग्रेस बीजेपी दोनों की एक ही पॉलिसी है और ये जब तक दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक नहीं समझेंगे, उनके अधिकार नहीं मिलेंगे। सोचिए किस तरह से 60 साल कांग्रेस ने राज किया और अभी भी उसे लगता है कि दलित पिछड़ों को अधिकार नहीं मिला। अब 10 साल 15 साल से बीजेपी है तो भी नहीं मिल रहा है। अब जब कांग्रेस सत्ता में आ जाएगी तो दलित इस देश के 90% लोग सिर्फ वोट देना है आपको, कभी कांग्रेस कभी बीजेपी। मुस्लिम समाज को समझना चाहिए, दोनों एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। जो यूपी में हो रहा है वही हिमाचल में हो रहा है। तो योगी जी गलत हो गए और कांग्रेस कैसे सही हो गई? या तो दोनों गलत है या दोनों सही है। ये है कांग्रेस की पॉलिसी। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।